सब्सक्राइब करती हूँ आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है फंडमेंटल सफ फार्मसी और आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ जॉइन इन आमी के का रिकूट्मेंट सिपोई फार्मा का रिकूट्मेंट उसके बारे में सारी चैनल का रही इस वीडियो में आईए हम देखते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कीजेगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा स्टार्ट करते हैं यह वीडियो में 2023 ठीक है तो आपके सामने यह वाला पेज खुलेगा इंडियन आर्मी सोलजर से पॉय फार्मा जॉइ इंडियन आर्मी www.join.inniarmy.co यह हमारा जो है सीदे सीदे पेज खुलेगा इंडियन आर्मी सोलजर से पॉय फार्मा रिकूट्मेंट रैली इंडियन आर्मी में भरती के लिए फार्मसिस्ट की बरती के लिए यह रैली है बहुत सारी जगह इसकी रिकूट्मेंट लिए है सोलजर से पॉय फार्मा एट वेरियस वेन्यू बहुत सारे वेन्यू से इसके और गोल्जन ऑपरचिनेटी है कैंडिटेट्स ने जन्होंने फार्मी सी किया हुआ है इंडियन आर्मी जोई करने के लिए सबसे पहला जो है रिकूट्मेंट प्रोसीजर का प्रोसेस है वो है ओनलाइन कंप्यूटर-based CEE examination उसके बाद आपकी रिकूट्मेंट रही होगी PFT और मेटिकल टेस्ट होगा examination fee रहेगी 250 तो online mode and the candidate on successful in the application with directed to XBI portal through the link on the website जब आप भर लेंगे तो आपको directly SBI portal पे ले जाए जाए जाएगा आपका fee पे करने के लिए ने में आपकी पोस्ट की soldier supply pharma education qualification चाहिए यहां पर आपको 12th class D farm minimum 55% marks चाहिए आपका farm और registered चाहिए आप state pharmaceutical या pharmacy console of India और B pharma के 50% marks जो है चाहिए और किसी भी farm state में आप registered होने चाहिए एज criteria यह है between 19 to 25 years of age होनी चाहिए उसे जादा नहीं होनी चाहिए online registration begin हो जाएंगे 16th February से और last day of online registration आपकी 15th March recruitment rally dates जो है वो 17th April के बाद जो है वो मिल जाएगी और जैसी form बराते हैं उसके बाद ही आपको admit card जो है available हो जाएगा important note only unmarried men candidate are eligible सिर्फ unmarried men जो है eligible है यह आपे online registration mandatory है सारे candidates के लिए और valid admit card होना चाहिए आपके पास official portal on Indian Army candidate must take a printout of admit card in black and white and from laser printer only सिर्फ laser printer से आपको print out चाहिए इंगी जैड प्रिंटर से print out नहीं से लेगा फिर आपको की वैन्यू पर report करना है ठीक है और पास पूस साइट photograph होनी चाहिए top right hand corner of the admit card and self-attested उसको आपको लगा लेना है उसको self-attested कर लेना है अपने साथ साथ एक आधार काद की photocopy और pen card की photocopy admit card के साथ लिकर शलना है आपको है कि के how to apply online registration करना है आपको पूरा-पूरा और यह देखिए login to apply admit card यहां है how to apply video भी इन्दी में आप क्लिक करके देख सकते हैं बैंगलो और चैपूर चारकन लख नौ जालन्द है डैली जबलपूर अंबाला चैनाई पूने कुलकत्ता नौर्थ इस्टन स्टेक्ट्स तक की जो है यहां पर recruitment निकली हुई है तो हम एक बाद चैपूर का देख लेते हैं ती कrah रजस्तान रूमें क्या है वह देख लेते हैं जानकारी कर और क्या-क्या प्रोसीजर है तो चैपुर से स्टाट करते हैं इसको पहले बढ़ा कर लेते हैं दाकि आप उनको फूल स्क्रीन में अच्छे से दिखाए दें यह देखिए ऑन्लाइन एक्जम डे 17 अप्रेल ऑनवर्ड होंगी अप्लिकेशन सिर्फ और सिर्फ देखिए जैसे रेली रेकुट्मेंट है ऐलिजबिटी स्टेटिस चेक कर लेजिए एक्जामिशन फी में अल्रीड बता चुकी हूं मैंने सब कुछ बता दिया हूं ओन्लाइन सी इभी वही है कैटिग्री वाइज लिंक्स जो है आपको वेबसाइट पर नेबल हो जाएगा प्रैक्टिस सी एस पर देर कैटिग्री ओल्डेट्स एड़ेस तो केरिया तो केरी आउट प्रैक्टिस आपको एक्टिस कर लेना उसके बाद ही जैसी पर जो है आप इस्टेड हो जो मैंने पहले बता है उसमें से आप पहले लॉग इन कर लीजिए जान लीजिए वीडियो देख लीजि है इस पर मेडिकल स्टेंडर्ड होनी चाहिए बीफाम और दीफाम को अरड़ी प्ताइब ट्वेल्ट बोर्ड एक्जांस अरवेटिं डिकले लो तो एलिजिबल है वो भी सुल्फिल करने के लिए सबके कि ओरीजिनल माकशी जब तक प्रडियूस नहीं करेंगे तब तक आप जो है वह प्रोसमें नहीं अंगे छीख फजिकल रिलैक्सेशेशिए इसकल स्टेंडि कैसा ए for the son of समयं SOS एक सर्विसमें वार विडो विडो एक सर्विसमें टीक है फार अडप्टिट संस अन लोब एक एक अबुड भी अगर कोई संट जैंडॉब्ट करती है तो उनके लिए भी जो है वो वह है रिलक्सेशन है कुछ फिसकल स्टेंडर्ड में ठीक है और sportsmen's के लिए भी है ठीक है तो नोट relaxation in three measurements 15 measurements more relaxation in high chest or weight में बाकी सारे physical standards आपको meet करने हैं ठीक है यहां पर दिया हुआ है कितने marks क्या है pharma में total कितने marks रहेंगे marks के बारे में भी आपको बता दिया गया है 20 marks से देखिए awarded to eligible candidate bonus marks जो मिलने वाले हैं वो भी awarded आपको बता दिये हैं यहां पर सकते हैं किसको कितने कितने bonus marks जो है यहां पर जाकर आप पर सकते sequence of recruitment क्या है phase 1 में online cc करनी है आपको checking gate login करना है appear for test करना है उसके बाद biometrics होगी marking paper for online test full marks for every correct pencil nil marks for attempt question अब इसमें मैं आपको जो है examination pattern बता दे रही हूं indirectly कि आपको full marks के direct answer करने के लिए full marks मिलेंगे कोई भी negative answer नहीं है 25 इसमें इसमें जो भी आप भरेंगे उसमें से वजह सा होता है हमारे examination में वैसे होगा admit paragraph education certificate आपको सारे लगेंगे दो मिल्साल certificate लगेगा का certificate लेगा स्कूल करेक्टर सेटिफिकेट करेक्टर सेटिफिकेट बी ज़रूर लगेगा इसमें relationship certificate अगर आप relationship के थूप कुछ ले रहे हैं तो भी आपको sports certificate list of sports pen card सब के बारे में जानकारी देना यहां पर बहुत जरूरी एक बार जाएं और साइट को अर्राम से पढ़ लें यहां पर CE भरने के पहले तो यह रहा आपका राजस्थान के बारे मैंने आपको बता दिया राजस्थान के लिए जो criteria या वो समय विसे सब के लिए एक ही जैसे हैं बस राजस्थान है तो राजस्थान वाले candidate यहां पर apply सारी जो है रिक्वार्मेंट्स आपको कहां से देखनी है कहां पूरी जानकारी मिलेगी मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है और साथी साथ में अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजेगा चैनल को सब्स्क्राइब जरूर कीजेगा आगे आने वाले वीडियो में मैं इसके से लेबिस के बारे में और एक्जाम पैटन के बारे में बात करूँगी तो प्लीज इस चैनल पर बने रहेगा थैंक यू फो वाच्छिंग